नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोग के साथ बहुत इंपोर्टन वीडियो शेयर कर रही हूँ, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि भगवान की मूर्तियों को सही धंग से कैसे साफ किया जाता है, बजार में मिलने वाले जो powder होते हैं, जो chemicals होते हैं, उनके साथ अगर पसंद आए तो लाइक, शेर और सबस्क्राइब जरू करिएगा, तो आज मैं आपको भगवान की मूर्तियों को सही धंग से साफ करने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी, तो यह देखे भगवान विश्रु जी, लक्ष्मी जी की मूर्ति है, और इस पे रोली, च सोने जासी चमकने लगेंगी, भगवान जी सिंहासन देखिए, तो यह भी काफी इसका कलर चेंज हो चुका है, मुझे यह वीडियो बनाना था, तो मैंने काफी दिन से न मूर्तियों को साफ नहीं किया था, क्योंकि यूटुब पे मैं देख रही थी बहुत गलर ढग से ल साफ करूंगी, तो देखिए, मैं सबसे पहले अपने लड्ड़कोपाल को साफ करूंगी, तो भगवान की मूर्तियों को आप बिल्कुल वैसे ही साफ करें, बहुत ही प्रेम भाव से, जैसे आप अपने बच्चे को इसनान कराते हैं, तो लड्ड़कोपाल को खुब प्या साफ करेंगी, तो इसी तरह से मैं यह पूरा दही कलेप सिंघासन पे लगा देरी हूं लड्ड़कोपाल के, और देखिएगा आप मैंने बिल्कुल भी महनतनी की ना इनको स्कॉच ब्राइट लिया रगणने के लिए, ना ही मैंने कोई जूना लिया ना ब्रेश लिया और ना ही मैंने कोई तरह का केमिकल लिया तो इस बात का विशेज ध्यान रखिएगा कि इन चीजों का बिल्कुल भी उपयोग ना करें भगवान की मूर्तियों को साफ करने ही में क्योंकि मूर्तियों के साथ हमारी आस्था जूर जूर जाती है हम रोज इनके आगे पूजा कर आप देख सकते हैं दही का ड़र बिल्कुल चेंज हो चुका है तो इस तरह से मैंने सारी मूर्तियों पर दही का लेप लगा दिया है तो यह देखिए भगवान विश्वी जी लक्शमी जी की मूर्ति को भी मैंने साफ कर दिया है बजार में जो चीजे मिलती है उन चीजों मैंने इन पर अच्छ से लेप लगा लगा अजय दिया जा अजय दिया अज़ जब्किल दही कलर बातो होता है यह बहुत ही सही और अथेंटिक तरीका मैं आपके साथ कर रही हूँ क्योंकि मेरी भगवान के परदी बहुत अस्ता है और मैं बहुत गलत वीडियो देखती हूं मंदिरों में भी देखिए इसी तरह से मूर्तियों को साफ किया जाता है तो अब हमने इनको 20 मिनिट के लिए छोड़ दिया ऐसी दही का लेप लगा के और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो मेरे नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे तो 20 मिनिट के बाद देखिए मैं शुद्ध जल के साथ मूर्तियों पे जल को डाल रही हूं और बहुती प्रेम भाव और बहुती अराम से तो देखिए मुर्तियों कैसे चमक रही है तो यह इसे बिलकुल सही तरीका सौने की तरह मुर्ति चमकने लग गई है यह देखे, हमाई सोसोती माता बिल्कुल साफ हो गई है, और जो जल गिर रहा है, उसको आप गमलों में डाल दें, इसको आप सिंक में मढ डालिएगा, इसी तरह से हम अपने लड्डु को पाल को भी निसनान करा देंगे, तो यह देखिए, चमक गईना मूर्तिया, यह देख बिल्कुल सोने की तरह हमारे लड्डु को पाल चमक रहे हैं, तो सेम इसी तरह से सादे पानी से हम सारे भगवान को अब इसनान करा देंगे, और सब मूर्तिया हमारी चका चक चमक जाएंगी, तो हैना यह बहुत आसान तरीका, देखिए, राधा कृष्णी कितने अच्छ तो यह मेरे लड्डु को पाल अपने चमकते हुए सिंघासन पे विराजमान हो गए, मेरे राधा कृष्णी भी बिल्कुल नए से हो गए, भगवान विश्यू, लक्ष्मी और माता सौस्वती सबको मैंने बहुत अच्छे से साफ कर लिया है, तो आप लोग को यह वीडिय मेरे कोशिश पसंद आई हो, तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरू करिएगा, इस वीडियो को जारा दा लोगों के साथ जरू शेयर करिएगा, क्योंकि यह बहुत सही नौलेज मैंने आप लोको दी है कि भगवान की मूर्तियों को सही तरीके से कैसे साफ करत देखिएगा और मैंने बहुत सारे प्रशाद और भोग कैसे बनाते है भगवान के उनकी मिठाईयों के भी मैंने वीडियो बनाए तो उनको भी जरूर देखिएगा अब फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक अपना ख्याल रखिए जैशी कृष्णा